पाँच राज्यों के चुनाव का आ गया है परिणाम। जनता को पसंद है भाजपा और मोदी जी के काम।
राजस्थान में दो दो बार नगन महिला घुमाए गए, तंदूर के अंदर डाल के जला दी गई जिंदा, तो उसे अपराध नहीं मानते थे।
राहुल जी सलाह मानो हमारी, खुश हो जाएँगी मम्मी तुम्हारी।
कि सबसे बड़ी बात तो है कि पहले तीन राज्यों में जो इलेक्शन हुआ है अभी, उससे साफ हो गया कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ एक नौजवान और महिलाएँ और बुजुर्ग सारा तबका पूरा उसके साथ जुड़ा हुआ है।
छोड़ दो राजनीति, कर लो शादी, जो सहेली हो तुम्हारी।
बीजेपी के जब सरकार आया तो बिहार के नीतीश कुमार आया, इधर सपा जो है अखिलेश यादव, दोनों का दोनों अंदर अंदर खुश है कि चलो भैया कम से कम कांग्रेस का जो पावर है उसको कम किया जा सका।
जनता ने अब छोड़ दिया कांग्रेस का साथ, थाम लोगे जब तुम किसी कन्या का हाथ।
मोदी आएँगे नेक्स्ट चौबीस में मोदी आएँगे।
मम्मी आपकी बन जाएँगी जल्द दादी, सलाह मान लो श्रीमान Rahul Gandhi.
नमस्कार दर्शकों, आपने देखना चालू कर दिया है The News15 और मैं हूं आपके साथ सक्षम तिवारी। इंडिया गठबंधन का अलायंस जितनी ताजगी के साथ रखा गया था और जो उसकी जो नींव रखी गई थी जिसमें 26 दलों का गठन हुआ था, अब धीरे धीरे वो दल कहीं ना कहीं टूटता हुआ नजर आ रहा है। जैसे कि अखिलेश यादव ने पहले मना कर दिया, उसके बाद नीतीश कुमार और अब ममता बनर्जी भी कहीं ना कहीं पीछे नजर आ रही हैं। तो इसी पर आज हम जनता से जानेंगे कि क्या है ये इंडिया गठबंधन जिस तरीके से टूट रहा है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं।
हर आदमी सच्चाई की तरफ चलता है, अच्छाई की तरफ चलता है। इसका मतलब ये नहीं होता कि हम बिहार को तीस हजार रुपये, वो तीस करोड़ रुपए एक मदरसों के लिए दे देंगे। अरे देता किसी कॉलेज के लिए देता, किसी स्वास्थ्य विभाग के लिए देता, जिसमें सबका इलाज होता है, सबके बच्चे पढ़ते हैं। तो ऐसी चीज़ों का फर्क पड़ता है। सनातनियों को जब टारगेट किया जाता है, किसी हिंदू पे को टारगेट किया जाता है, <coughs> कभी हमारे भगवानों को <laughs> टारगेट किया जाता है, तो ये कभी चुप्पी नहीं खोलते। अभी तक राजस्थान में महिला नंबर वन क्राइम चल रहा था, लेकिन रोना कहाँ का रोते थे मणिपुर का कि वहाँ के नगन महिला घुमाई जाती है, जबकि राजस्थान में दो दो बार नगन महिला घुमाए गए, तंदूर के अंदर डाल के जला दी गई जिंदा, तो उसे अपराध नहीं मानते थे। और ये अशोक गहलोत ये कहते थे मर्दों का प्रदेश है। तो बात सारी ये है कि भैया अच्छाई और बुराई, आज अच्छाई का साथ देने वाली जनता है, शिक्षित है, अच्छा जानती है।
मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ। आज अगर माननीय नरेंद्र मोदी जी इस देश के हित में काम कर रहे हैं तो मैं उसके गुणगान करूँगा, मैं उन गद्दारों के गुणगान नहीं करूँगा। जब इस दिल्ली के अंदर मेरा स्कूल बंद हो गया था, मैं नत्थूपुरा का रहने वाला हूँ, मेरे घर वालों ने तीन महीने मुझे स्कूल नहीं जाने दिया था। आज मैं बिजली का काम नहीं करता, मैं भी कोई सरकारी नौकरी पे होता।
सबसे बड़ी बात तो है कि पहले तीन राज्यों में जो इलेक्शन हुआ है अभी, उससे साफ हो गया कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ एक नौजवान और महिलाएं और बुजुर्ग सारा तबका पूरा उसके साथ जुड़ा हुआ है। तो आने वाला जो इलेक्शन है उसके वह ये एक तरह से सेमीफाइनल है। और 2024 में जो हम प्रोजेक्ट कर रहे थे साढ़े तीन से लेकर 400 के बीच में ये मोदी जी की आनी है। उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि आज की डेट में अगर आप देखते हो नौजवान है या महिलाएं हैं या या बुजुर्ग जो हमारे भी कुछ सीनियर सिटीजन इत्यादि हैं, वो सब मोदी जी के उसमें हैं, ठीक है नहीं, वो उनके सपोर्टर। और सपोर्टर क्यों है? क्योंकि वो आज जनहित के कार्य जो कार्य कर रहे हैं और पूरे वर्ल्ड विश्व में उनकी जो छवि बनी हुई है उसके वजह से वो। जहाँ तक गठबंधन का, अब मैं आपके प्रश्न पर आता हूँ, जो इनका गठबंधन है, गठबंधन आपने देखा होगा जब तीन राज्यों का इलेक्शन का रिजल्ट निकला तो उसके बाद इनके आपस में ही उसका क्या कारण क्या था, क्योंकि ये जिस भी स्टेट से इलेक्शन लड़े थे वहाँ पर ये चाहते थे कि कुछ सीट जैसे एसपी वाले, बीएसपी वाले या इसी केजरीवाल को ले लो, ये चाहते कुछ सीट्स हमारे छोड़े, तो वहाँ पे केजरीवाल तो बिल्कुल उसकी तो बिल्कुल सभी खत्म ही होगी। उसके बाद अदर भी पार्टीज आप देखते हो तो उनका भी बिल्कुल हो गया।
ये गठबंधन जो है, ये गठबंधन का लाल, लालच का गठबंधन है। इन लोगों में एक दूसरे के पहले ये खींचातानी पड़ी हुई है, सब सत्ता की है। कांग्रेस है वो सीटें अखिलेश को देना नहीं चाह रही, अखिलेश कांग्रेस को सीटें देना नहीं चाह रहे। मैन बात मैं अपनी करूं तो इन्होंने जो प्रियंका गांधी ने बोला था, हमारे छोटे कद के जितने भी भाई हैं उनका अपमान किया था देश के अंदर, उसको लेके मैं खासा नाराज चल रहा हूँ। मैं गठबंधन पर बात नहीं कर रहा हूँ, ये नहीं जीतेंगे। इन्होंने सनातन धर्म का अपमान किया, सनातन धर्म का मजाक उड़ाया, इन्होंने राम जी का मजाक उड़ाया, इन्होंने छोटे कद का मजाक उड़ाया, इन्होंने गरीबों का मजाक उड़ाया। तो इनका गठबंधन ये कितना भी कर लें, छब्बीस पार्टियाँ हो, तीस पार्टियों का किसी का भी हो जाए, पब्लिक ने पहले ही तय कर लिया ये मोदी जी के साथ है। ये कहते हैं बोले मोदी जी आके ये हिंदू धर्म की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान करके जीतते। तो यहाँ पे हिंदू मुसलमान की बात नहीं है। चंद्रयान में चांद जा रहा वो भी हमें दिखाई दे रहा, हाईवे बन रहे वो भी हमें दिखाई दे रहा, मेट्रो बन रही वो भी दिखाई दे रहा, गरीबों को घर दिए जा रहे वो भी हमें दिखाई दे रहा, पाँच किलो राशन मिल रहा वो भी दिखाई दिया जा रहा। तो ये जो गठबंधन है इनका कहीं भी कहीं टिकने वाला नहीं है। इन्होंने राजस्थान में अभी ये चुनाव हारे, राजस्थान में हारे, मध्य प्रदेश में हारे और छत्तीसगढ़ में हारे, तो इन्होंने सनातन धर्म का अपमान किया, इन्होंने मंदिर तोड़े, सनातन वहाँ पे राजस्थान में जाके रेप हुए, कोई कार्रवाई नहीं हुई।
गठबंधन कभी नहीं टिकेगा, ना हुआ है ये, है ही नहीं कभी।
कारण क्या है?
ये कांग्रेस की सीट ही नहीं है, जिसका लंबा सीट है वहाँ वो कभी इनको सीट ही नहीं देंगे, इसके कारण से कभी नहीं होगा इनका गठबंधन।
नहीं, कांग्रेस तो बराबर संपर्क करने की कोशिश कर रही है।
यूपी में अगर समाजवादी है, उनका सारा सीट है, तो कांग्रेस को क्यों देंगे वो सीट?
नहीं, अखिलेश यादव ने अखिलेश यादव ने ये ये ज़रूर कहा था कि जैसे वो अमेठी और जो रायबरेली की जो सीटें हैं उस पर वो अपने प्रत्याशी नहीं उतारेंगे, तो वो कहीं वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ तो कर रहे हैं ना।
वो थोड़ा कंप्रोमाइज़ इनको पेट नहीं भरेगा, उससे पेट थोड़ा भर जाएगा इनको। हैं, इनको तो चाहिए और इनको और चाहिए, तो इसलिए उनको तो मिलेगा नहीं।
तीन राज्य में बीजेपी के जब सरकार आया तो बिहार के नीतीश कुमार आया, इधर सपा जो है अखिलेश यादव, दोनों का दोनों अंदर अंदर खुश है कि चलो भैया कम से कम कांग्रेस का जो पावर है उसको कम किया जा सका, ठीक है ना। और जब पावर कम किया गया तो फिर उसके बाद इन लोग अपना अपना राज छोड़ेगा नहीं। बिहार में है आरजेडी और जदयू अपना सीट देगा नहीं इन लोगों को लड़ने के लिए कांग्रेस को, ममता जो है बंगाल में सीट देगी नहीं, यूपी में सपा जो है सीट देगा नहीं। ऐसी कर कर के छोटे छोटे स्टेट में सभी जितने छोटे छोटे पार्टी है अपना अपना सीट देंगे नहीं कांग्रेस को। तो कांग्रेस एक मुखौटा बन गया है और सभी के सभी कहा जाता है कि जैसे बहुत सारे जब चोर हो जाते हैं तो सभी चोर एक जगह मिल जाते हैं, एक बड़ा डकैती करते हैं। तो सभी चोर जो है जैसे सपा, बसपा, आरजेडी, जदयू, इस सारे के सारे चोर है। उस, उसका गुरु है कांग्रेस, ठीक है। वो सत्तर साल से लूट रहा है तो उसका लूटने का एक्सपीरियंस है, तो अब वो लूटने वाला के साथ में चल गया है। अब सोच रहा है कि 2024 में डकैती करके अब पूरा देश में जो है हम लोग अपने आप को पूरा संसद पर कब्जा कर ले और जो मन तो कानून बनाए, जो मन तो जहाँ मन तहाँ जितना लूट सके लूटे। और हर जगह आज के डेट में अभी एमपी में चल जाइए, छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में जितना करप्शन पाँच साल में दिखाया जा रहा है कि करप्शन पाँच साल में हुआ है, पिछले पंद्रह साल में उतना करप्शन नहीं हुआ था छत्तीसगढ़ में। इस अभी ऑटोमेटिक नब्बे सीट कैसे मिल, बीजेपी को कैसे मिल गया ऑटोमेटिक? लोग सोचे थे कि छत्तीसगढ़ में सरकार तो कांग्रेस का आ रहा है, लेकिन ऑटोमेटिक कैसे हुआ? ये कारण था, इंटरनली कारण है कि सभी के सभी जनता जान चुकी है कि कांग्रेस जब भी आएगी तो करप्शन करेगी, करप्शन का जान छोड़ेगी नहीं और हिंदू मुस्लिम करके लड़ाई करवाएगी, यही उसका धंधा है।
नीतीश कुमार की तरफ से तो कहा जा रहा है कि उनका स्वास्थ्य खराब है, पर क्योंकि अब चूंकि वो सीएम है, ऐसा कोई हेल्थ अपडेट अभी तक आया नहीं है।
देखिए, फेस पर आदमी कुछ और कहता है, इंटरनली कुछ और रहता है। हकीकत बात है क्या कि जब देखा कि तीन स्टेट में जब हार गया कांग्रेस पार्टी, तो इन लोग देखा कि जब हम जीत सकते हैं खुद संसदीय क्षेत्र, जो सांसद का सीट है वो अगर इंडी गवर्नमेंट में रहेंगे तो हम लोग हार जाएंगे, इसलिए नीतीश कुमार विपक्ष में बोलने लगा। बात समझिएगा, उसका कारण है पहले सोच रहा था कि हम लोग साथ में उठेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सीट लाएंगे, लेकिन देख रहा है कि यहाँ तक कांग्रेस हार रहा है, तो सब जब हार हारा हुआ आदमी को सब कोई साथ छोड़ के भागता है, तो हारा हुआ कांग्रेस है तो साथ छोड़ के भाग रहा है। लेकिन आम तो जनता चाह रहा है कि भैया तू लोग अलगे अलगे न थोको, एक साथ रहो, ताकि कि सभी जनता को पता रहे कि सारा चोर एक साथ है।
जो इंडिया गठबंधन का जो अलायंस था, जो 26 दल एक साथ आए थे, वो अब टूट रहा है।
अखिले अखिलेश यादव अखिलेश यादव भी पीछे हट गए और नीतीश कुमार भी पीछे हट गए, ममता बनर्जी भी नहीं आ रही हैं। तो क्या लग रहा है बाबूजी, ये चौबीस में जिसके लिए ये मेन मुद्दा था चौबीस में कि मोदी को हराना है, भाजपा को हटाना है, अब ये इंडिया गठबंधन अलायंस टूट रहा है तो क्या किसको कैसे देखते हैं?
वो आपको भी सबको मालूम है कि जब जहाज डूबता है तो हर आदमी को छोड़ के चले जाना चाहिए, अपनी सेफ्टी खुद कर लेनी चाहिए। जहाज जब डूब रहा है तो उनको उसमें बैठे रहने से क्या फ़ायदा। अब तो जो चुनाव हो जहाज डूबने वाला है, तो उसके लिए तो मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि पांच राज्यों के चुनाव का आ गया है परिणाम, पांच राज्यों के चुनाव का आ गया है परिणाम।
जहाज डूबने वाला है,
जनता को पसंद है भाजपा और मोदी जी के काम। राहुल जी, राहुल जी सलाह मानो हमारी, राहुल जी सलाह मानो हमारी, खुश हो जाएंगी मम्मी तुम्हारी।
वाह क्या बात है जी,
सलाह क्या है? छोड़ दो राजनीति, छोड़ दो राजनीति, कर लो शादी जो सहेली हो तुम्हारी।
जी, बहुत सही, बहुत बढ़िया।
छोड़ दो राजनीति, कर लो शादी जो हो सहेली तुम्हारी। जनता ने छोड़ दिया अब कांग्रेस का साथ, जनता ने अब छोड़ दिया कांग्रेस का साथ, थाम लोगे जब तुम किसी कन्या का हाथ।
बहुत बढ़िया।
मम्मी आपकी, मम्मी आपकी बन जाएंगी जल्द दादी, मम्मी आपकी बन जाएंगी जल्द दादी, सलाह मान लो श्रीमान Rahul Gandhi.
बहुत बढ़िया।
एक हो ही नहीं सकते कभी नहीं।
कारण क्या है?
कारण ये सब अपने राज पर बैठना चाह रहे हैं। रीजनल पार्टी है, किसी पे समाजवादी पार्टी पे कई सीटें हैं, किसी
कहीं ना कहीं अखिलेश यादव के लिए जब ये बयान आने लगे कि अखिलेश विखिलेश कौन है, कमलनाथ ने मध्य प्रदेश में ये बयान, बयान दिया, तो ये पूर्व मुख्यमंत्री के लिए ऐसा बयान आना भी बड़ा घातक है, कहीं इसके लिए तो खटास नहीं आ गई?
थोड़ा सा अभिमान आ गया था उनके अंदर, उनको पता नहीं था कि ये हो जाएगा। एक्चुअल में सबसे बड़ी बात ये थी।
अच्छा।
उनको तो ये था कि भाई तीन स्टेट में हमारी आ जाएगी, लेकिन ये तो सारा उल्टा पड़ गया ना। सुधार आएगा, ऐसी बात नहीं। वैसे इंडी जो इन्होंने बनाया है ग्रुप, आएंगे तो जरूरी है, लेकिन सफलता मिलना जो है बहुत मुश्किल है। मोदी आएंगे नेक्स्ट चौबीस में, मोदी आएंगे।
अलायंस तो सबकी मजबूरी है, अलायंस में तो रहेंगे सब ये। अच्छा। हाँ वो, लेकिन ये है कि वो कांग्रेस को उसकी औकात में लाना चाहते हैं। कांग्रेस को ये वो है कि कांग्रेस को अपना ये वो दिखाना चाहती है कांग्रेस कि भाई मैं इनमें गठबंधन में मैं बड़ी हूँ, मेरी मर्जी चलेगी। क्षेत्रीय पार्टी इतनी स्ट्रांग है इस आज की डेट में, वो कांग्रेस को बार्गेनिंग करने नहीं देंगी।
देखिए, गठबंधन तो टूटेगा और ये गठबंधन करते रहे, फर्जी गठबंधन है और ये सारी विपक्षी पार्टियां जो हैं ये सारी की सारी ये बेईमान है।
और ये फ्री फ्री का बांटने वाले हैं। काम करना इन्हें आता नहीं है, व्यापार करना आता नहीं है, जनता को रोज़गार देना नहीं आता, जनता को योजनाएं देना नहीं आता, ये सिर्फ अपना पेट भरने की बात कर रहे हैं, ये ये सिर्फ अपना पेट भरने की बात कर रहे हैं। तो ये करते रहें, लेकिन आप देखिएगा मोदी जी की योजनाओं को ही वोट पड़ने वाला है, उनके काम को वोट पड़ने वाला है। देश और दुनिया उनको सलाम कर रही है, भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार आने वाली है।
पर जिस हिसाब से अखिलेश यादव ने मना करा, उसके बाद ठीक नीतीश ने मना करा और फिर अब ममता बनर्जी का बयान आ गया कि ममता बनर्जी भी शामिल नहीं हो पाएंगी और सबके अलग अलग बहाने हैं या अलग अलग हम कहें जो बैठक में ना शामिल होने के कहीं ना कहीं बहाने।
ममता ममता बनर्जी का गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। समाजवादी पार्टी है, अखिलेश यादव, वो भी अपने दंगों में ही अपना वो रखते हैं कि हिंदू मुस्लिम के दंगे कराते रहो और लड़ाते भिड़ाते रहो और वोट लेते रहो। ये नीतीश कुमार हैं, वो आप देख लीजिए बिहार में क्या हुआ, वो कुछ भी कहते रहे, आप उनके काम को ही जनता पसंद कर रही है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2024 में आने वाली है और फुल बहुमत से आने वाली है।